ये भूपू जैसे कानवाला राक्षस अपने बात्रूम से फ्रेस वकर बाहर निकलता है। उसके बाद ये अपने कपड़े उतार कर बदबदार कीचर में अराम से मलमल के नहाने लगता है। और उसी कीचर को अपने मुँ में लेके थूख देता है। फिर कीडों की टोकडी से एक कीडा निकाल कर उसे ब्रस करने लगता है। ब्रस करने के बाद ये एक तलाप के अंदर घुच जाता है। और उसी तलाप के अंदर ये अपना जहरीला पाद मारता है। जिसे तलाप की मचलिया मर कर उपर आ जाती हैं। और ये राक्चस उन्हें पकड़ लेता है। उसके बाद ये अपने घर में नास्ता करने लगता है। और जब रात होती है तो ये अपने घर में उन मचलियों को पका कर खा रहा होता है। सबी कुछ इंसान अपने हातों में आग और हतियार लेकर इस राक्छस को मार दें आ जाते हैं, जब राक्छस इनके सामने आता है, तो एक इंसान इसे आग से डिराने की कोशिज करता है, पर राक्छस उसके आग को अपने उंगली से पुझा देता है, और उन्हें डराकर वहाँ से भागा देता है दोस्तों वीडियो अच्छे लगी है तो वीडियो को लाइक और चनल को सब्सक्राइब कर दें